दोस्तों, वैसे तो राजनीति का काम समाज के लिए विकास और उन्नति के लिए नीतियां बनाना है, लेकिन अफसोस इस बात का है कि नेताओं ने राजनीति को राज करने की नीति तक ही सीमित कर दिया है। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आते हैं, सभी पार्टियां वादों का पिटारा लेकर जनता के बीच आती हैं और सत्ता में आने के बाद वो वादे हवा हो जाते हैं। यानी ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि सारा संघर्ष चुनाव से पहले ही होता है, लेकिन चुनावों से पहले नेताओं के बीच जुबानी जंग छिड़ना भी आम बात है, जिसमें उत्तर प्रदेश सबसे आगे निकल जाता है, क्योंकि हर चुनाव में यहाँ पर किसी न किसी नए शब्द की एंट्री जरूर होती है। लेकिन इस बार के विधानसभा चुनाव में तो अब तक कई शब्दों की एंट्री हो चुकी है और उन शब्दों पर सियासत भी तेज हो गई है। नमस्कार दोस्तों, मैं अंशिता श्रीवास्तव हाजिर हूं स्पेशल रिपोर्ट के साथ। दोस्तों, दो महीने बाद वैसे तो देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश चुनाव सबसे ज्यादा सुर्खियां बटोर रहा है, जिसका कारण सिर्फ ये नहीं है कि ये सबसे बड़ा राज्य है, इसका दूसरा कारण यहाँ हर कुछ दिन में होने वाले नए शब्दों की एंट्री भी है, जिसके बाद नेताओं के बीच जुबानी जंग और उससे सियासी गलियारों में हलचल पैदा हो जाती है। यानी संक्षेप में अगर कहा जाए तो यूपी चुनाव बेहद ही मसालेदार और रोमांचक चुनाव होता है। अभी तक यूपी चुनाव 2022 में अब्बा जान, चाचा जान, अखिलेश अली जिन्ना जैसे शब्दों की ही एंट्री हुई थी, लेकिन अब इस चुनाव में नए शब्द की एंट्री हो चुकी है और वो शब्द है बाबा बबुआ। शायद आप सभी ने सुन भी लिया होगा। अब बाबा बबुआ के साथ सपा और बीजेपी दोनों की तरफ से खूब तीर छोड़े जा रहे हैं। तो इससे पहले यूपी में किस शब्द का किया गया इस्तेमाल, कैसे दूसरी पार्टी को किया गया टारगेट, क्या इन सब का चुनाव पर कोई असर पड़ेगा और आखिर कैसे और कब हुई इस शब्द की एंट्री, इन्हीं सभी सवालों के जवाब ढूंढेंगे हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में।
भाजपा और सपा दोनों ही पार्टियां एक दूसरे के लिए तंज भरे शब्दों का इस्तेमाल कर रही हैं। कभी मुख्यमंत्री योगी Akhilesh Yadav के लिए कुछ बोलते नजर आते हैं तो Akhilesh Yadav भी जवाब देने से नहीं चूकते। अब इसी लड़ाई में नए शब्द की एंट्री हुई है जो है बाबा बबुआ। दरअसल पहले अखिलेश ने योगी आदित्यनाथ को बाबा कहा था तो योगी भी कहां शांत बैठने वाले थे। उन्होंने पलटवार करते हुए अखिलेश को बबुआ कह डाला, जिसके बाद से यूपी चुनाव में बाबा बबुआ की एंट्री हो गई है।
उत्तर प्रदेश की राजनीति में 2019 में जब बसपा और सपा ने गठबंधन किया था, तब नैरेटिव बुआ बबुआ के इर्द गिर्द था, लेकिन अब यह शिफ्ट होकर बाबा बबुआ पर केंद्रित हो गया है। अब आप समझ ही गए होंगे कि इसमें बाबा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और बबुआ Akhilesh Yadav. इधर Akhilesh Yadav ने एक कार्यक्रम में योगी आदित्यनाथ को बाबा कहा तो मुख्यमंत्री भी चुप नहीं बैठे, उन्होंने सपा प्रमुख पर तंज कसते हुए कह डाला बबुआ, ये TWITTER ही वोट भी देगा। इस बार इस जुबानी जंग की शुरुआत Akhilesh Yadav ने ही की है।
उन्होंने योगी आदित्यनाथ का जिक्र करते हुए कहा था, बाबा, मुख्यमंत्री को विधानसभा सीट से चुनाव नहीं लड़ना चाहिए, वह पहले से ही बाहर है। अखिलेश ने ये तंज योगी की उस घोषणा के बाद कसा जिसमें उन्होंने कहा था कि वो इस बार विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। वहीं दूसरी तरफ Akhilesh Yadav का कहना है कि वो विधानसभा चुनाव नहीं लड़ेंगे। अब अखिलेश ने योगी को बाबा बुलाया तो Akhilesh Yadav के गृह जिला इटावा में पहुंचे योगी ने अखिलेश पर तंज कस दिया और कहा, मैं इटावा में दो बार कोरोना के दौरान आया था, लेकिन अन्य दलों के लोग तब भी होम आइसोलेशन में थे जब आप संकट में थे। उन्हें चुनाव के दौरान भी अपने घरों तक ही सीमित रहना चाहिए, उन्हें लोगों द्वारा जवाब दिए जाने की जरूरत है। मुख्यमंत्री ने आगे कहा, वे ट्विटर पर व्यस्त थे तो उन्हें बताओ बबुआ ट्विटर आपको वोट देगा। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने सीधे नाम तो नहीं लिया, लेकिन सपा को ही टारगेट करते हुए अयोध्या का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा, अयोध्या में दियों की चमक पूरी दुनिया में चमक रही है। यह वही अयोध्या है जहां लोग पहले जाने से डरते थे और जहां राम भक्तों पर गोली चलाई गई थी। लेकिन ये जुबानी जंग यहीं खत्म नहीं हुई और Akhilesh Yadav ने एक बार फिर योगी सरकार को आड़े हाथों ले लिया।
आपके संकट के समय में घर तक सीमित थे, ट्विटर तक सीमित थे, उनसे कहना कि बबुआ ये ट्विटर ही वोट भी दे देगा।
उत्तर प्रदेश विधानसभा का राजनीतिक रंग अब यूपी में दिखाई देने लगा है। सत्ता पक्ष और विपक्ष में जमकर बयानबाजी हो रही है। एक तरफ जहां सीएम योगी ने कहा कि बबुआ ट्विटर पर ही रहिए, वही वोट दिलाएगा, तो अब सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने सीएम योगी पर करारा तंज कसा है। उन्होंने कहा कि कौन मान लेगा कि हमारे बाबा मुख्यमंत्री लैपटॉप चला लेते हैं। अरे हम तो कहते हैं कि एक दिन हो जाए, लैपटॉप लेकर आओ, बुलडोजर लेकर मत आओ। उन्होंने आगे कहा, हम तो समाजवादी लोग हैं, लैपटॉप भी चला लेंगे और समय पड़ेगा तो बुलडोजर भी चला लेंगे।
Akhilesh Yadav चुनावों को लेकर तो सक्रिय हैं ही, योगी सरकार की खींचतान करने में भी अखिलेश कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। दरअसल योगी सरकार ने वादा किया था कि वो लैपटॉप बांटेंगे, लेकिन योगी सरकार अपने वादों को पूरा करने में असमर्थ ही नजर आ रही है, जिसके चलते सपा को उसे घेरने का मौका भी मिल गया है। दरअसल यूपी के अंबेडकर नगर में समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav ने लैपटॉप को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर निशाना साधते हुए लोगों से कहा कि आपका मुख्यमंत्री ऐसा ना हो जो लैपटॉप चलाना ना जानता हो। Akhilesh Yadav ने कहा कि लैपटॉप चलाना नहीं आता है, इसीलिए शायद मुख्यमंत्री जी ने लैपटॉप नहीं बांटे। इसके अलावा अखिलेश यहीं नहीं रुके, उन्होंने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के उद्घाटन पर प्रधानमंत्री modi और सीएम योगी आदित्यनाथ पर तंज कसा। अखिलेश ने कहा कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से अच्छा नहीं है। आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे में गाड़ी पर चाय का कप भी रख दो तो भी नहीं गिरता, लेकिन पूर्वांचल एक्सप्रेसवे में कमर दर्द होने लगेगा।
लेकिन हमारे बाबा मुख्यमंत्री आज भी धुआं उड़ा रहे हैं।
अपने अपने संकल्प पत्र में लिखा था उन्होंने कि हम लैपटॉप देंगे बच्चों को, डाटा दे देंगे, यूनिवर्सिटी कॉलेज को वाईफाई कर देंगे। हम जानना चाहते हैं इतना समय गुजर गया है, ना आपने लैपटॉप दिया, ना वाईफाई किया, ना डाटा दिया, और अब कह रहे हैं कि टैबलेट देंगे। हम पूछना चाह रहे हैं साढ़े चार साल से कौन सी टैबलेट दे रहे थे आप? कौन सी टैबलेट बट रही थी?
अखिलेश ने ये सारी बातें अंबेडकर नगर के मेहरौली में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कही। अखिलेश ने कहा, सुनने में आ रहा है पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन हो रहा है। आगरा लखनऊ के मुकाबले पूर्वांचल की सड़क आसपास नहीं है। आगरा एक्सप्रेसवे पर अगर पानी का ग्लास भी रख दोगे, चाय भी रख दोगे तो नहीं गिरेगी। और बाबा ने जो सड़क बना दी है, अगर गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी तो कमर दर्द और पेट दर्द हो जाएगा। अगर चाय पानी रख दिया तो कपड़ों पर गिरेगी और दोबारा नहीं पहन पाओगे। सपा प्रमुख ने सीएम योगी के बुलडोजर चलाने वाली बातों पर तंज कसते हुए कहा कि जहाँ जरूरत थी वहाँ तो बुलडोजर चलाया है। अखिलेश ने कहा कि अगर धुआँ उड़ाते हुए बुलडोजर चला दिया होता तो आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे से अच्छी सड़कें पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की होती। उन्होंने आगे कहा, अब बोल रहे हैं कि लैपटॉप टैबलेट देंगे, चार पांच साल से कौन सी टैबलेट बांट रहे थे? आपका सीएम ऐसा नहीं होना चाहिए जिसे लैपटॉप चलाना ना आता हो, तभी तो नहीं बांटा।
इस बार यूपी चुनाव में अब्बा जान शब्द से जुबानी जंग की शुरुआत हुई थी, जिस पर खूब राजनीति भी हुई। अब्बा जान पर पलटवार करते हुए चाचा जान की एंट्री हुई। कई दिनों तक ये शब्द भी सुर्खियों में रहा। उसके बाद समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने मोहम्मद अली जिन्ना को लेकर जो बयान दे दिया था, अपने बयान को लेकर वो काफी सुर्खियों में आए। बीजेपी ने तो उन्हें अखिलेश अली जिन्ना कहना भी शुरू कर दिया, जिसके बाद उन्होंने जिन्ना पर दिए बयान को लेकर बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा था, मैं तो कहूंगा कि दोबारा किताबें पढ़ लें। और अब हुई है बाबा बबुआ की एंट्री। ये पहली बार नहीं है कि यूपी में इस तरह के शब्दों से जुबानी जंग जारी है। 2017 के विधानसभा चुनावों में जब कांग्रेस और सपा का गठबंधन हुआ था तो यूपी के दो लड़के चुनावी स्लोगन के साथ ही चुनाव के केंद्र में भी आ गया था। चुनावों के बाद बीजेपी इस स्लोगन पर आज भी तंज कसती दिखाई देती है। इसके अलावा शायद आप लोगों को याद भी होगा कि बीजेपी के तत्कालीन अध्यक्ष अमित शाह ने 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान कहा था कि उत्तर प्रदेश में बुआ, बबुआ और बाबा मिल जाएं तो भी भाजपा को हराना मुश्किल है, जिसमें बुआ मायावती, बबुआ Akhilesh Yadav और बाबा राहुल गांधी को कहा गया था। अखिलेश तो मायावती को हमेशा बुआ कहकर ही संबोधित करते थे, तो 2019 से पहले मायावती भी सपा के कार्यकर्ताओं को सपा के गुंडे ही कहा करती थी।
अब क्योंकि 2022 चुनाव आने वाले हैं तो फिर से ये दौर शुरू हो चुका है और अभी से ही प्रदेश में जोड़ तोड़ की राजनीति और बयानबाजी का दौर तेज होता जा रहा है। लेकिन इन सब का चुनावों पर असर पड़ेगा या नहीं, ये तो बता पाना मुश्किल है। लेकिन इस बयानबाजी से यूपी चुनाव रोमांचक बना हुआ है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, फिर हाजिर होंगे एक और स्पेशल रिपोर्ट के साथ। नमस्कार।